आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Which type of egg is found in birds? पूछा गया है birds में किस टाइप ऑफ एग पाए जाते हैं। तो अगर birds के एग का बात करें तो birds में क्या होता है कि एग जो है वो इस टाइप का रहता है, जहाँ पे एक साइड में पूरा साइटोप्लाज्म रहता है और यॉर्क रहता है और जो जनरेटिव लेयर होते हैं वो दूसरे साइड में चले जाते हैं। इसी वजह से क्या होता है, इनका जो एग होता है वो, अ, बन जाता है पॉलीलेसिथल, पॉलीलेसिथल और इसको दूसरे नाम से मैक्रोलेसिथल भी कहा जाता है। जहाँ पे यॉर्क का सब्सटेंस जो है, ये मान लीजिए यॉर्क है, ये नहीं सॉरी ये यॉर्क है, और यॉर्क का सब्सटेंस जो है वो बहुत ज़्यादा रहता है as compare to the genetic part यानी न्यूक्लियस, और उसके बाद आउटर कवरिंग में रहता है साइटोप्लाज्म। तो इसी वजह से यॉर्क ज़्यादा होने के कारण large amount of yolk, amount of yolk, इसी वजह से इनको क्या कहा जाता है, इनको कहा जाता है पॉलीलेसिथल या फिर मैक्रोलेसिथल। और साथ ही साथ इनको कहा जाता है टेलोलेसिथल, क्योंकि इनका जो डिवीजन होता है वो एक पार्ट से होता है, एक ही साइड में ये कंसंट्रेटेड रहते हैं, ये इनका इक्वल डिवीजन नहीं होता है सेंटर से, और इसी वजह से इनको कहा जाता है टेलोलेसिथल। यानी जो डिवीजन है वो क्या है, अनइवन डिवीजन, अनइवन डिवीजन पाया जाता है एग सेल में और, और यॉर्क में, इसीलिए इनको क्या कहा जाता है टेलोलेसिथल, यानी एक ही साइड में कंसंट्रेटेड रहते हैं। तो बर्ड क्या हो गए, एक हो गया पॉलीलेसिथल या फिर मैक्रोलेसिथल और दूसरा हो गया टेलोलेसिथल।
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।